Always welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath. साथियों, जैसा कि आप जानते हैं अपनी Fluid Mechanics and machines की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं वो सारा कंटेंट आप Pdf फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं अपनी strength of material series complete हो चुकी है, सारा कंटेंट आपको Pdf फॉर्मेट में अवेलेबल है। जब चाहें आप strength of material series के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि साथियों आप जानते हैं अपन पिछली वीडियो में स्टडी कर चुके हैं ये laminar turbulent flow by Digital Class। कौन कौन सा फ्लो लेमिनर होता है, कौन सा टर्बुलेंट होता है, क्या कंडीशन होती है इनकी साथियों, किस प्रकार फ्लो को हम डिस्क्राइब कर सकते हैं, और रोटेशनल एंड इरोटेशनल फ्लो किस प्रकार के होते हैं, किस प्रकार रोटेशन आता है पार्टिकल में, किस प्रकार इसको कंट्रोल किया जा सकता है, कम या ज़्यादा हो सकता है, कौन कौन सी कंडीशन होती है साथियों। इस प्रकार ये डायग्राम भी देखा था आपने, और यहाँ पर आपने जो टॉर्क आ सकता है इसमें वो भी देखा था। यहाँ पर देख सकते हैं टॉर्क टी से प्रदर्शित किया हुआ है। इसको किस प्रकार डिफाइन किया जा सकता है, कौन-कौन से मेजरमेंट हैं, कौन-कौन सी यूनिट हैं जो एक दूसरे को चेंज कर सकती हैं या वेरी करती हैं, उन हिसाब से अपना ये रोटेशनल फिक्स किया जा सकता है। अब साथियों अब पढ़ेंगे हम one, two and three Dimensional flow. यहाँ पर साथियों एक डायरेक्शन में फ्लो हो रहा हो, दूसरी डायरेक्शन में जाने पर जो अपनी वेलोसिटी है या फ्लूइड का फ्लो है उसमें क्या वेरिएशन आ रहा है, और जेड डायरेक्शन में आने पर उसमें क्या मेजरमेंट लिए जा रहे हैं, क्या चेंज आ रहा है साथियों, वो सब स्टडी करने वाले हैं one, two and three dimension में। ये प्रदर्शित करेंगे साथियों आपको डायरेक्शन और डायमेंशन। A flow is classified as 1D, 2D and 3D flow depending on the number of space coordinates required to specify the velocity field. जैसा कि आप देख सकते हैं साथियों, we know that यहाँ पर वेलोसिटी, जो ये वेलोसिटी फील्ड होता है इनका, यहाँ बताया जा रहा है जो स्पेस कोऑर्डिनेट हैं एक्स वाई जेड जो हम प्रदर्शित करते हैं उनसे फ्लो को हम पहचानते हैं। ये वन डी, टू डी या थ्री डी कौन सा टाइप का फ्लो है। We know that velocity vector क्या होता है साथियों, वेलोसिटी वेक्टर होता है आई डायरेक्शन में वेलोसिटी, वाई डायरेक्शन में और जेड डायरेक्शन में वेलोसिटी क्या होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं v is equal to U I cap plus V J cap plus W K cap. U I cap है साथियों जो आपको एक्स डायरेक्शन में बता रहा है इसकी वेलोसिटी, जो अपना फ्लूइड पार्टिकल है उसकी कितनी वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में, वाई और जेड डायरेक्शन में। इस प्रकार साथियों हम इसे वेक्टर फॉर्मेट में लिख सकते हैं, इस पर यहाँ वेक्टर लगा सकते हैं। वेलोसिटी, अब ये वेलोसिटी किस पर डिपेंड करती है, velocity is function of X Y Z and T coordinate, या आप इसे लिख सकते हैं velocity is function of V X Y Z. यहाँ वेलोसिटी किस प्रकार आप लिख सकते हैं, फंक्शन ऑफ वेलोसिटी है जो अपनी X Y Z and time पर डिपेंड करती है। इस प्रकार आप इसे थ्री डी फ्लो कह सकते हैं क्योंकि ये इसमें तीन कोऑर्डिनेट डिफाइन है। अब रिजल्टेंट निकालना हो आपका वेलोसिटी का तो हम पिछली वीडियोज़ में भी जान चुके हैं, इसको आप मोड भी लगा सकते हैं इस प्रकार, या सिर्फ वी से प्रदर्शित करें under root U square plus V square plus W square. इस प्रकार हमको इसका रिजल्टेंट या मैग्नीट्यूड प्राप्त हो जाता है वेलोसिटी का। अब यदि टू डी टू डी फ्लो की बात हो रही हो साथियों तो हमें सिर्फ दो डायमेंशन से मतलब है, आई जे, ये आप कह सकते हैं एक्स डायरेक्शन बता रहा है वेलोसिटी, ये वाई डायरेक्शन वेलोसिटी बता रहा है। V is equal to U I cap plus V J cap.
इस प्रकार अब इसका मैग्नीट्यूड निकालना हो तो साथियों under root U square plus V square लिख सकते हैं। यहाँ भी v is function of x y and t, यहाँ पर साथियों एक्स और वाई दो कोऑर्डिनेट पर डिपेंड है और टाइम। इस प्रकार इस टू डी फ्लो को हम डिस्क्राइब कर सकते हैं। वन डी फ्लो के लिए यहाँ पर सिर्फ एक डायमेंशन होगी साथियों, velocity is function of x and time, इस प्रकार इसे आप लिख सकते हैं, not function of Y Z. ये जेड और वाई जो स्पेस कोऑर्डिनेट है उन पर डिपेंड नहीं करता है। इन्हें इस वेलोसिटी को प्रदर्शित करने के लिए आप v is equal to U I cap से काम चला सकते हैं। तो इस प्रकार का अपना जो फ्लो है वन Dimensional फ्लो होगा साथियों। इससे रिलेटेड आप और इसे अपडेट करना चाहते हैं, इससे रिलेटेड कोई पॉइंट लिखना चाहते हैं तो ये आपके लिए स्पेस है साथियों। जैसा आपको बताया जाता है नोट्स बनाते वक्त आप बीच में ब्लैंक पेज जरूर डाल लें, पीडीएफ डाउनलोड करते हैं तो, क्योंकि ये आपके स्पेशल पॉइंट नोट करने में आपकी बहुत हेल्प कर सकते हैं। कुछ इससे इंपॉर्टेंट रिलेटेड पॉइंट हो जो आपका निष्कर्ष निकल कर आता है वो सब आप डाल सकते हैं साथियों। इस प्रकार one two three Dimensional flow अपने ये कंप्लीट होते हैं। इसी के साथ ही आप क्वेश्चन भी जो प्रैक्टिस करें वो क्वेश्चन भी यहाँ लिख सकते हैं ऐसे स्पेस देकर ब्लैंक पेज पर साथियों, जो आपके हेल्प करेंगे कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझने में। वन टू और थ्री डायमेंशन से मतलब है साथियों आप सिर्फ एक डायरेक्शन में स्टडी करना चाहते हैं, दो डायरेक्शन वेरिएशन आ रहा है मान लेते हैं, इस प्रकार एक डायरेक्शन जाते हुए ऊपर वाई डायरेक्शन की तरफ भी जा रहा है, इसी प्रकार वो आपकी स्क्रीन की तरफ जेड डायरेक्शन में भी आ रहा है साथियों। तो इस प्रकार का फ्लो आप डिफाइन कर सकते हैं, इनसे डायमेंशन से आपको पता चल जाएगा। इस प्रकार के flow one D two D three D flow होते हैं साथियों। उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों, आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।